सो वही दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। अब देखिए आपके मन में एक चीज़ यहाँ पर देखिए हमेशा चलती रहती होगी कि आप लोग Groww ऐप यूज़ कर रहे हैं, Zerodha यूज़ कर रहे हैं, इसके साथ साथ आप लोग Paytm Money यूज़ कर रहे हैं या फिर आप लोग कोई भी ब्रोकर यूज़ कर रहे हैं, चाहे इनको आप लोग म्यूचुअल फंड्स के लिए यूज़ कर रहे हैं या फिर स्टॉक्स के लिए यूज़ कर रहे हैं। अब आपके मन में एक सवाल ज़रूर होगा कि यदि ये बंद हो गए या फिर ये भाग गए सो आपके शेयर्स का, आपके म्यूचुअल फंड्स का क्या होगा। तो इस वीडियो में आप लोग को इसका आंसर ज़रूर मिलेगा। सो आप लोग बने रहिए इस वीडियो पर। अब देखिए यहाँ पर हम लोग शुरुआत करेंगे सबसे पहले म्यूचुअल फंड से। अब मानिए यहाँ पर आप लोगों ने हम लोग एग्जांपल लेंगे Groww ऐप का। आपने Groww ऐप के थ्रू किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया। फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखिए हम लोग एक्सिस लॉन्ग टर्म ले रहे हैं ओनली फॉर एग्जांपल। आपने Axis long term mutual fund में इन्वेस्ट तो कर दिया through Groww app. After it यहाँ पर ये Groww ऐप बंद हो जाता है। देखो हम लोग सिर्फ एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, यहाँ पर ध्यान रखिएगा ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है। आफ्टर it Groww app बंद हो रहा है, यहाँ पर देखो जैसे ही Groww ऐप बंद होता है, अब आपके पैसे डूब गए या फिर आपका म्यूचुअल फंड का जो पैसा है वो आपको रिटर्न मिलेगा या नहीं, ये कैसे आप लोग जानेंगे। सो देखो आपको मैं कहना चाहूँगा आपका पैसा सेफ है, आपके म्यूचुअल फंड का इन्वेस्टमेंट सेफ है। यहाँ पर सिर्फ Groww ऐप का प्लेटफॉर्म बंद हुआ है, आपका पैसा पूरा सेफ रहेगा, आपका इन्वेस्टमेंट पूरा सेफ रहेगा। आपको यहाँ पर देखिए सिंपली क्या करना है, आपने जिस भी कंपनी में इन्वेस्ट किया है ना उस कंपनी की वेबसाइट पर जाना है, वहाँ पर आप लोगों को सिंपली अपना म्यूचुअल फंड सेलेक्ट करना है और जो आपका फोलियो नंबर आता है ना वहाँ पर आप लोग अपना फोलियो नंबर एंटर करेंगे ना तो वहाँ से आपको अपने म्यूचुअल फंड का एक्सेस मिल जाएगा। एंड इसके साथ साथ आप लोग उस कंपनी की जो म्यूचुअल फंड टीम आती है उनको डायरेक्ट बाय कॉल भी आप लोग कॉन्टैक्ट करके अपने म्यूचुअल फंड का एक्सेस ले सकते हैं और उनसे और भी जानकारी ले सकते हैं। ये जो प्लेटफॉर्म्स है ना, ये प्लेटफॉर्म सिर्फ यहाँ पर देखो बीच में यहाँ पर ब्रोकर्स हैं, मतलब देखो सिंपली ये आपका काम करवाते हैं, ये लेन देन में आपकी सहायता करते हैं, ये बीच में एक एजेंट की तरह वर्क कर रहे हैं, जो कि यहाँ पर देखिए हमारे लिए काफ़ी यूजफुल साबित होते हैं, जिसमें हम लोग को ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं करना पड़ती है। मैक्सिमम काम हमारा ये कर देता है काफ़ी सरल यूजर इंटरफेस के साथ। अब चलिए हम लोग यहाँ पर बात करते हैं शेयर्स की। बाय चांस देखिए अब ये फिर से हम लोग एग्जांपल लेंगे किसी भी कंपनी का। यहाँ पर देखिए फिर से वो कंपनी के थ्रू आप लोगों ने शेयर्स तो परचेज किया और उस कंपनी के डैशबोर्ड में आपको अपने शेयर्स दिख रहे हैं, अपना पोर्टफोलियो दिख रहा है। अब पोर्टफोलियो तो दिख रहा है, अब यहाँ पर क्या, अब देखिए यहाँ पर कभी ये कंपनी यहाँ पर देखिए जो आप लोगों ने जिस भी ब्रोकर के थ्रू सिंपली लिया है ना शेयर्स, अब वो ब्रोकर यहाँ पर बंद हो गया, वो जो प्लेटफॉर्म है वो बंद हो गया, तो अब आपके शेयर्स डूब गए क्या? ऐसा नहीं होगा। आपके शेयर्स भी यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में स्टोर रहते हैं, यहाँ पर डिपॉजिटरीज में, CDSL में और NSDL में। आप लोग सिंपली CDSL और NSDL में जाएंगे ना, वहां से आप लोग अपने शेयर्स का एक्सेस ले सकते हैं। तो देखो यहाँ पर ये एक बेसिक सा नॉलेज आप लोगों को लेना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी रहता है कि यहाँ पर देखिए आप लोगों को पता होना चाहिए कि यहाँ पर क्या चीज़ कैसे वर्क करती है और कैसे स्टोर होती है। और यहाँ पर देखिए कोई प्लेटफॉर्म बंद भी हो जाता है बाय चांस, पर हम लोग ऐसा नहीं चाहेंगे कि ऐसा हो, सो ऐसा हो जाता है तो आप लोग कैसे अपना देखिए जो म्यूचुअल फंड है फिर अपना शेयर है उसका एक्सेस ले सकते हैं, उसको बेच सकते हैं, रिडीम कर सकते हैं, कैसे आप लोग ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। सो आप लोग सिंपली अपने शेयर्स को CDSL और NSDL के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। ये आपके ब्रोकर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपके शेयर कहाँ स्टोर करता है, CDSL में या फिर NSDL में।
और सिंपली यहाँ पर आप लोग म्यूचुअल फंड लेते हैं तो वो म्यूचुअल फंड का सिंपली जो म्यूचुअल फंड है ना वो उस कंपनी के म्यूचुअल फंड में जाता है, तो आप लोग बाय डायरेक्टली उस कंपनी से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए मुझे लगता है कि अब आप लोग के मन में ये डाउट नहीं होगा कि यहाँ पर हम लोगों ने किसी भी कंपनी का म्यूचुअल फंड लिया या फिर शेयर लिया और यहाँ पर किसी भी ब्रोकर के थ्रू लिया, ब्रोकर भाग जाता है या फिर बंद हो जाता है उसका प्लेटफॉर्म, तो यहाँ पर हमारे पैसे का क्या होगा, हमारे इन्वेस्टमेंट का क्या होगा, ये हमको वापस मिलेगा या नहीं, इसका आंसर आप लोगों को जरूर इस वीडियो से मिला होगा। आप लोगों ने जान लिया होगा कि यदि देखो कोई प्लेटफॉर्म बंद भी हो गया ना तो यहाँ पर हमारा पैसा सेफ है, हम लोग आसानी से इनको एक्सेस कर सकते हैं, यहाँ पर सेल कर सकते हैं और यहाँ पर हमारा पैसा ले सकते हैं। मैंने आप लोगों को बताना जैसे कि ये Groww है, Zerodha है, Paytm Money है, इसके साथ साथ Upstox है, ये सिंपली प्लेटफॉर्म्स है ना, ये ब्रोकर्स है। जैसे कि मैंने आप लोग पहले भी एग्जांपल लिया ना, ये सिर्फ एजेंट्स आप लोग समझ लीजिए ब्रोकर्स हैं। ये ब्रोकर्स आप लोग की हेल्प करते हैं यहाँ पर शेयर्स को यहाँ पर बाय करने में एंड सेल करने में। इनके प्लेटफॉर्म से आपका काम देखिए एक तरफा यहाँ पर थोड़ा आसान हो जाता है। होप इस वीडियो से आप लोग कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा, आपने कोई ना कोई नई चीज सीखी होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।